नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियूज में तो चलिए बिहार की दस प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं अधिकारियों के साथ मुख मंत्री ने की समिक्षा बैठक सभी जीलों में OBC कन्या आवासिय प्लस टू खोलने का निर्देश बकाय चात्रवित्ती प्रोचाहन रासी के भुगतान का भी निर्देश मुख मंत्री नितीज कुमा ने बीते सनिवार को एक ने मार्ग इस्तित संकल्प में समिक्षा बैठक की पिछड़ा एवं अती पिछड़ा वर्ग कल्यान विभाग की समिक्षा बैठक में कई अधिकारी मौजूद रहे इस दोरान मुख मंत्री ने अधिकारियों को कई निर्देश दिये अन्य पिछड़ा वर्ग प्रवेशी कोत्तर चात्रविर्ती योजना मुख मंत्री अच्टन्थ पिछड़ा वर्ग मेगाविर्ती योजना एवं मुख मंत्री पिछड़ा वर्ग मेगाविर्ती योजना क के अंतरगत चात्र चात्राओं के बकाय चात्रविती पूर्चाहन रासी का बुकतान जल्द करने का निर्देश दिया गया समिक्षा बैठक में उपमुक मंत्री रेनु देवी भी मौजूद थी समिक्षा बैठक के दौरान सीम ने सभी जीलों में अन्य पिछड़ा वर्ग क उच्च विद्यालय, अनुसुचित जाती, अनुसुचित जन जाती चात्रावास के साथ साथ सभी अलपसंक्यक चात्रावास में प्रतियों की परिक्षा की तैयारी के लिए ऑनलाइन क्लास और कोचिंग की सुविधा प्रारम की जाएगी बिहार में इंटरपास लड़कियों के लिए खुसखबरी अकाउंट में जल्द आएंगे 25-25 हजार रुपईये बिहार के इंटरपास छात्राओं के लिए खुसखबरी है 25-25 हजार रुपईये का भुगतान अगले सब्ता तक सुनिश्चित करने जारी है यहार रासी डीबीटी के मैध्यम से उपलब्द होकी इसके लिए सिक्षा विभाग ने 400 कडोर रुपईये सभी जीलों को जारी किया है इसके अलावा सरकार ने मुखमंत्री कण्या उत्थान योजना के तहट 1,24,000 सनाफक पास लड़कियों को प्रुटसाहन रासी 50-50,000 रुपईये का भुगतान की कारवाई की जारी है सिक्षा विभाग के मुताबिक पिछले साल 3,28,431 इंटर पास अविभाहित लड़कियों के आवेदन मिले थे जिने 10-10,000 रुपईये का भुगतान किया गया था इस बार मिकमंत्री नितीश कुमार की घोषना और फिर मंत्री परिशत की मंजूरी के बाद इंटर पास अविभाहित लड़कियों को 25-25,000 रुपईये का लाब दिया जा रहा है पिछले साल 95,102 सना तक पास लड़कियों को 25-25,000 रुपईये प्रोत्साहन रासी दी गई वैसे साल 2018-19 में 24 जुलाई 2021 तक इंटर पास 3,88,431 लड़कियों ने आवेदन किया था इनमें से 12,089 आवेदन नामंजूर किये गए था जबकि 2,37,890 लाबार्थियों को वुक्तान किया गया था सरकार ने पिछले 4 वर्चों से इस योजना के लिए कुल 900 करोड रुपईये का प्रवाधान किया है बिहार में 387 दरोगा की नौकरी खत्रे में अकैडमी की परिक्षा में हुए फेल 10 को मिला 0 नमबर बिहार पुलीस में 387 दरोगा अकैडमी की परिक्षा में फेल हो गया है परिक्षा में असफल होने के बाद इनकी नौकरी खत्रे में है इन अधिकारियों की नौकरी जा सकती है हैरानी की बात ये है कि इन में से 10 दरोगा ऐसे हैं जिनें निदेशक मुलांकन में जीलो नंबर मिला है बिहार के राजगिर इस्तित पुलीस एकेडमी से हाल ही में 1581 दरोगा पासाउट हुए है 2018 बैज के इन अपसरों को फिलाल प्रोवेशन पीरियर से बिहार के विभिन जीलों में तैनात किया गया है एक सितंबर से ही आवंटित जीलों में वे योगदान दे रहे हैं 26 अगस्त को सियम निदीशकुमार के समक्ष इनकी पासाउट परेड हुई थी लेकिन हैरानी की बात ये है कि परिविक्षा काल में तैनात इनमे से 387 दरोगा को सर्टिफिकेट नहीं दिया गया है क्योंकि ये एकेडमिक की परिविक्षा में फेल हो गया है एकजाम नहीं पास कर पाया है दुर्गा पुजा में पटना के अंदर ना लगे जाम पटना पुलिस चार ट्रैफिक स्कुाइड करेगी तैनात सारदियन नवरात्र में अस्टमी की तारिक जैसे जैसे नजदीक आ रही है वैसे वैसे तेवहार का असर राजधानी पटना के सड़क पर दिखने लगा है ट्रैफिक स्कॉाइड के गठन का निर्देश दिया है, बिरभार वाले इलाकों में इस स्कॉाइड की न्यूकती होगी, 16 जवानों के साथ एक पुलिस पताधिकारी की तैनाती की जाएगी, रिंज आईजी संजय सिंग निकाय की तैयोहार की समय जाम ना लगे, इसका खयाल पुलिस रख रही है, ट्रैफिक स्कॉाइड का गठन कर दिया गया है, और अलग-अलग इलाकों में लगने वाले जाम को छुडाने के लिए यह स्कॉाइड काम करेगा, राजधानी में तियोहार के बीच ट्रैफिक के नियम लागू किये जाएंगे, डाक बंगला, चौराहा, बेली रोड, बोरिंग रोड, पटना सिटी के कुछ इलाकों में, चार पहियो वाहनों की एंट्री नहीं होगी, इसके अलावा, भिडभाड वाले इलाकों में, कोमर्सियल गाडियों के परिशालन पर पूरी तरह से प्रतिबंध रहेगा, पटना सहित आठ जिलों में नवंबर से शुरू होगा बालु खनन, बढ़ी कीमतों से मिलेगी राहत, बिहार में पटना सहित आठ जिलों में नवंबर से बालु खनन सुरू होने की संभावना है, इससे पहले निपीस केबिनेट ने इसके लिए खनन विभाग के प्रस्ताव पर मंजूरी दे दी थी, लेकिन केबिनेट का फैसला विभाग के पदाधिकारियों तक अपचारिक रूप से नहीं पहुंच पाया, इसके कारण घाटों की निलामी में देरी हो रही है, बतादे कि राज के आठ जीलों, पटना, सारन, भोजपूर, औरंगाबाद, रहतास, गया, जमुई और लखिसराज जीले में बालु घाटों की निलामी प्रक्रिया होनी है, राज केमिनेट की समती मिलने के बाद, खान एवंग भुतत्व विभाग ने इस दिशा में तैयारियां सुरू कर दी है, बालु घाटों का टेंडर 27 अक्टुबर को पुरा होने की संभावना है, इन आठ जीलों में बालु खनन करीब 6 महिने से बन है, नए बंदोबस्त ध केंद्र सरकार को बालु खनन की जिम्मेदारे मिलने पर इस्थानिया लोगों को आसानी से उचीत दाम पर बालु मिल सकेगा, इसके साथ ही सरकार को फिर से राजस्व भी मिलने लगेगा, रेल्वे करमचारियों को मिलेगा 78 दिनों का बोनस, मनोज कुमार सिंग बोले दसह से पहले मोदी सरकार ने दिया बड़ा तौफा, केंद्र सरकार ने दसहरे पर रेल्वे करमचारियों को सांदार तौफा दिया है, केंद्र सरकार ने रेल्वे करमचारियों को खुसकबरी देते हुए, उन्हें बोनस देने का एलान किया है, इस गोसना से लगभग 11.56 देते हुए उत्पादक्ता आधारिक बोनस को सुकृति दी है लगभग 11.56 लाख राजपत्रित रेल कर्मचारियों को 38 दिनों के बेतन के बराबर बोनस दिया जाएगा बिहार में गहराएगा बिजली का संकट कांटी और बरोनी बिजली घर होंगे बंद तिजस्वी बोले डबल इंचन सरकार से ट्रिपल नुकसान बिहार सरकार ने छोटे बिजली घरों को बंद करने का नेने लिया है सुबे को लंबे अर्शे से बिजली देने वाले दो यूनिट एंटीपीसी बंद करने की तैयारी में है काटी और बरोनी थर्मल प्लांट बंद करने से बिहार में बिजली के समझ्चा और भी ज़्यादा गहरा जाएगी इस मुद्य को लेकर बिहार के नेता प्रतिपक्च तिजस्वी यादव ने नितीज के नित्यत वाले NDA सरकार पर निसाना साधा है और कहा है कि डबल इंजन सरकार से बिहार को ट्रिपल नुकसान हो रहा है बिहार में 110 मेगावाट बिजली का उत्पादन करने वाली दो इकाईयों कांटी और बरोनी थर्मल प्लांट को NTPC द्वारा बंद किये जाने के एलान के बाद सियासत गर्म हो गई है बिहार के पुर्व उपमकिमंत्री और सदन में निता प्रतिपक्ष तिजस्वी यादव ने सनिवार को ट्वीट कर बिहार सरकार पर निसाना साधा डबल इंजन सरकार से बिहार को ट्रिपल नुकसान हो रहा है और हर छेत्र में ट्रबल ही ट्रबल बिहार में नवरात्र के मौके पर चलेगा टिका करन का बिसेश अभ्यान 9 और 11 को सभी जीलों में मिलेगा वैक्सिन पिहार में नवरात्र के मौकेपर टिकाकरन का विशेज अभ्यान चलाया जाएगा, 9 और 11 अक्टूबर को टिकाकरन केंद्रों के अलावा सहर के विशेज पुझा पंडालों में भी टिकाकरन लगाया जाएगा स्वास्त विभाग ने 38 जीलों को इस संदर में टिका का आवंटन कर दिया है स्वास्त विभाग के अधिकारियों का कहना है कि कोरोना टिकाकरन अभ्यान की गती देने के लिए 9 तथा 11 अक्टूबर को विसेश टिकाकरन का अभ्यान चलाया जाएगा दुर्गापुजा के बेच विभाग ने कोरोना टिकाकरन अभ्यान को और देज करने के लिए यह निन्य लिया है ताकि लोगों का अधिक से अधिक टिकाकरन किया जा सके दुर्गापुजा के मेले में होगा कोरोना का टेस्ट वैक्सिन लेने वालों को ही मिलेगी पंडालों में एंट्री पिहार में दुर्गापुजा को लिकर जरूरी गाइडलाइन्स दारी कर दी गई है खास कर इस बार पंडालों में भी कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करना ज दार सरकार ने कोरोना से निपटने को लिकर दुर्गापुजा के लिए नई गाइडलाइन जारी की है। क्या करेंगे और उनके लिए क्या मापदंड तय किया गया है। अब हम इसकी जानकारी आपको विस्तार से देते हैं। कर्मिसन देने के लिए जिला प्रसासन को दो बिसेश चीजों पर ध्यान देना होगा। और प्रवेश द्वार पर आगंतुकों को टिका करन संबंदित प्रमानपत्र की जास की विवस्ता की जाए। नियोजित सिक्षकों के लिए बड़ी खुसकबरी। टीटी एस टीटी उत्तिन नियोजित सिक्षकों के संग ने प्रदान सिक्षक नियोक्ति नियमावली को पटना हाइकोट में चैलेंज किया है। और इसमें सुधार के मांग की है केस में पटना हाइकोट ने अंतरिम राहत संग को दी है। संग की ओर से हाइकोट के वकील कुमार सानू ने बताया है कि इस मामले में हाइकोट का निर्देश आया है कि पिटिसनर संगठन के सभी सदस अभी प्रदान सिक्षक के लिए परिक्षा दे सकते हैं लेकिन आगे कोट का जो भी फैसला अंतरिम रूप में होगा वही मायने ह तो आज के सुर्कियों में बस इतना ही बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ है साथ अपने दोस्तों और रिष्टेदारों में सेयर करना ना भूले धन्यवाद